नमस्कार दोस्तों, मैं VIVEK MAHESHWARI आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब के चैनल पर। चार लेक्चर पहले भूगोल के हो चुके हैं, नक्शा हमने समझ लिया था, सामान्य जानकारी हमने ले ली थी और एक भू आकृतिक प्रदेश के बारे में आपको जानकारी दे दी थी। ये वीडियो नंबर पाँच जिसमें हम जलवायु के बारे में जानेंगे। राजस्थान स्पेसिफिक की हमारी क्लासेज चल रही है, उसके बाद हम लोग आर्ट एंड कल्चर की भी क्लासेज लेंगे। यहाँ वही डेटा देना चाह रहा हूँ जो कि एग्जाम में आता है। डेटा देने को बहुत कुछ है, लेकिन एग्जाम में जो आता है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। जलवायु, राजस्थान की जलवायु को प्रभावित करने वाले तत्व, स्थिति व उच्चावच संबंधी कारक। अक्षांश 23 डिग्री 3 मिनट से 30 डिग्री 12 मिनट उत्तरी अक्षांशों में है हमारा राजस्थान। उष्ण व उपोष्ण कटिबंधीय में है। आपको पता होगा कर्क रेखा जो है राजस्थान को नीचे से छूती है, बांसवाड़ा वाला इलाकों को छूती हुई जाती है, तो हमारे यहाँ पर सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है। इस, इस वजह से हमारे यहाँ गर्मी भी ज़्यादा पड़ती है। तो जलवायु को प्रभावित करने वाला एक बहुत बड़ा कारण है। समुद्र से दूरी, जैसा कि आपको पता है समुद्र के पास वाले जितने भी है, भले आप वो कलकत्ता ले लो, भले बॉम्बे ले लो, यहाँ पर बारिश ज़्यादा होती है क्योंकि समुद्र के पास है, तो हमारी समुद्र से बहुत ज़्यादा दूरी है। धरातल 370 मीटर से कम ऊंचा है हमारा धरातल, इसलिए अलग-अलग जगह अलग-अलग तापमान रहता है। जैसे आपको पता है माउंट आबू बहुत ऊंचा है, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होगा, 1722 मीटर आपको जैसे गुरु शिखर पता है कि ऊंचा है, तो वहाँ पर क्या है तापमान कम होगा। हमारे यहाँ तापमान ज़्यादा है बाकी राजस्थान में। अरावली की दिशा उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर है। अरावली ऐसे फैली हुई है, ऐसे दक्षिण पश्चिम की ओर। अरब सागर जलवायु सीधी निकल जाती है, तो जो जलवायु आएगी वो भी इसके सहारे सहारे सीधी निकल जाएगी। हिमालय कैसे फैला हुआ है, हिमालय ऐसे फैला हुआ है, तो यहाँ से वायु टकराएगी और फिर वहीं पे वर्षा कर देगी। जबकि हमारी जो ये अरावली पर्वतमाला है वो ऐसे फैली हुई है लंबी इस तरह से, तो इसके साथ साथ बह के आगे निकल जाती है जलवायु। समझ में आ गई आपको बात। और धरातल की ऊंचाई वह स्वभाव, ऊंचाई के साथ साथ के तापमान क्या होता है, घटता है। तो हमारे वहाँ यहाँ पर केवल कौन सी जगह है, जो साउथ वाला राजस्थान है आपका, दक्षिणी राजस्थान, जिसमें आपका डूंगरपुर ले लो, बांसवाड़ा ले लो, आप उदयपुर ले लो, सिरोही ले लो, ये वाला इलाके में थोड़ा तापमान आपको कम देखने को मिलता है क्योंकि यहाँ पर ऊंचाई ज़्यादा है। समझ गए बात को। अब बात करते हैं राजस्थान की जलवायु की प्रमुख विशेषताएं। ये RS मेंस में ऐसे कैसा आ सकता है और ऐसा कैसा आप स्क्रीनशॉट लेके डाल सकते हो, आपके नंबर आने के अच्छे चांस रहेंगे। भिन्न जलवायु प्रदेश हैं, पांच जलवायु प्रदेश हैं मौसम विभाग के अनुसार: शुष्क, अर्ध शुष्क, उपार्द्र, आर्द्र और अति आर्द्र। टेंशन मत लो, आगे वाली स्लाइड्स में हम पढ़ लेंगे इसके बारे में। सामयिक वर्षा होती है हमारे यहाँ, नब्बे प्रतिशत वर्षा कब तक हो जाती है हमारे यहाँ, जून से लेकर सितंबर के मध्य में हमारे यहाँ क्या हो जाती है, अधिकांश वर्षा हो जाती है। और सर्दियों में आपको पता है क्या पड़ती है, मावठ, ठीक है। तो इसके ऊपर को तो क्वेश्चन भी आया हुआ है, सर्दियों की बारिश को क्या कहा जाता है, तो मावठ कहा जाता है। अपर्याप्त वर्षा, हमारे यहाँ का औसत कितना है? 419 मिलीमीटर है। समझ गए बात को? तो 419 मिलीमीटर हमारे यहाँ वर्षा का औसत है। वर्षा की अनिश्चितता सबसे बड़ा मुद्दा है हमारे यहाँ पर। छिड़मे का अकाल हो या छप्पनिया अकाल हो तथा 2009 में 27 जिले सूखे हों, तो हमारे यहाँ के मौसम को प्रिडिक्ट करना आसान नहीं कि कैसा मौसम रहेगा। वर्षा की असमानता, अब देखो आप जैसलमेर में एक तरफ 5 सेंटीमीटर ही वर्षा होती है, जबकि झालावाड़ में 100 सेंटीमीटर से ज़्यादा वर्षा होती है। तो इस तरह से वर्षा की असमानता है। पिचहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी, दो हज़ार और 2006 में कि पश्चिम में अचानक बाढ़ आ गई थी। क्यों? क्योंकि पहले पानी इतना होता ही नहीं, अचानक पानी जब बरसता है तो वहाँ क्या आ जाती है, बाढ़ आ जाती है। ठीक है, अतिवृष्टि और अनावृष्टि। अतिवृष्टि अचानक वर्षा हो जाती है जिससे एनिकट तालाब टूट जाते हैं और बादल फटने जैसी घटनाएँ भी यहाँ पर हो जाती। अनावृष्टि हर पाँच वर्ष में एक में अकाल हमारे यहाँ पर पड़ता है। हर पाँच वर्ष जैसे निकलते हैं एक वर्ष में हमारे यहाँ पर अकाल पड़ना करीब करीब तय होता है। तापमान बहुत भिन्न है हमारे यहाँ पर। शीत ऋतु में देखें आप 12 डिग्री से 17 डिग्री इतना कम तापमान चल जाता है, तथा ग्रीष्म ऋतु में 40 डिग्री से 45 डिग्री पश्चिम का तापमान हो जाता है। न्यूनतम तापमान माइनस वन डिग्री तो धौलपुर व चूरू में कितना 48 से 50 डिग्री तापमान अधिकतम यहाँ पर हो जाता है। तो इसका मतलब हम लोग जहाँ पर रहते हैं तापमान बहुत वेरी करता है, माइनस वन डिग्री से लेकर कहाँ पर 48 डिग्री 50 डिग्री तक तापमान हो जाता है। आर्द्रता में अंतर, शीत ऋतु में शुष्क हवाएँ उत्तर पूर्व, पश्चिम व दक्षिण पश्चिम से धरातली उच्चावच व भिन्न भिन्न ऋतुओं में हवाओं की दशा हमारे यहाँ पर क्या रहती है, अलग अलग रहती है। तो ये कुल मिला के 10 पॉइंट जो थे आपके, ये किसके थे, राजस्थान की जलवायु की प्रमुख विशेषताओं के थे। देखो पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, तीसरे में केवल ये कि 419 मिलीमीटर हमारे यहाँ का औसत है, ठीक है। चौथा भले छोड़ दो चलेगा, पांचवा छोड़ दो, छठा छोड़ दो, सातवां छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। जो प्री दे रहा है वो मेंस दे रहा है, या जैसे GRAMSEWAK,PATWAR उनके लिए कह रहा हूँ मैं सारी बात, ठीक है। तो आपके 2-3 पॉइंट शुरू के बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको आने चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान की जलवायु के तत्वों के विवरण। यहाँ पर कितनी ऋतु है हमारे यहाँ पर जलवायु के आधार पर 4 ऋतुएं हैं। पहला शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, मानसून ऋतु और मानसून के निवर्तन की ऋतु, मतलब मानसून साहब आए और वो वापस गए, उसकी एक ऋतु हमारे यहाँ पर पाई जाती है। शीत ऋतु में दो भाग हो गए, मानसून प्रत्यावर्तन काल व शीत ऋतु, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर केवल मानसून प्रत्यावर्तन काल लिया है क्योंकि इसमें एक वर्ड आपको समझाना है, इसलिए। ये कब चलता है? अक्टूबर से दिसंबर तक। पश्चिम में स्थित न्यून दाब निर्बल हो जाता है, वह आर्द्रता कम होने लगती है तथा राज्य में तापमान समान व मानसून क्या हो जाता है, शांत हो जाता है। आकाश कैसा हो जाता है, साफ हो जाता है और बादल चले जाते हैं। दिवाली के बाद गुलाबी सर्दी हमारे यहाँ पर पड़ती है, जो हल्की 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 की सर्दी पड़ती है उसे गुलाबी सर्दी कहा जाता है। मानसून हवाएँ दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर, इस समय वायु विपरीत चलने लग जाती है, उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर चलने लग जाती है। समझ में आई आप लोगों को बात? मानसून जब होगा तो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर चलेगी, लेकिन अब उल्टी चलेगी उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर। ठीक है। राजस्थान या पश्चिमी राजस्थान में मानसून वर्षा कम होने के क्या कारण है, औसत क्या है? हमने वहाँ मिलीमीटर में पढ़ा था, लेकिन कभी-कभी सेंटीमीटर में भी पूछ लेते हैं। तो सत्तावन पॉइंट इक्यावन सेंटीमीटर क्या है हमारे यहाँ पर वर्षा का औसत है। पश्चिमी राजस्थान में कम दस, आ, दस सेंटीमीटर से चालीस सेंटीमीटर के क्या कारण है? वनस्पति रहित, जैसा कि आपको पता है इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भाग पर क्या फैला हुआ है आपके, क्या फैला हुआ है? मरुस्थल फैला हुआ है, इस वजह से। दूसरा नग्न चट्टाने, चट्टाने हैं लेकिन उसमें पेड़ पौधे नहीं उगे हुए, पेड़ पौधे नहीं उगे तो वो बारिश को प्रभावित नहीं करते हैं। अत्यधिक गर्म व शुष्क हवाएं, अगर बेचारे पेड़ पौधे उगे भी हों तो भी वो गर्म हवाएं इतनी है कि उनको खा जाती है। वाष्पीकरण बहुत ज़्यादा होता है वहाँ, आर्द्रता नब्बे प्रतिशत से घटकर पचास प्रतिशत रह जाती है। कोई भी बादल वहाँ जाता है तो उसकी आर्द्रता में भारी कमी आ जाती है। नब्बे प्रतिशत अगर पानी लेके जाएगा तो अचानक उस मौसम से टकराकर कितना हो जाएगा, पचास प्रतिशत हो जाएगा। और बंगाल की खाड़ी का मानसून देरी से पहुंचता है। बंगाल से आप देखिए छत्तीसगढ़, आपका ये झारखंड वाला इलाका, बिहार वाला, उत्तर प्रदेश, इतना लंबा चौड़ा सफ़र तय करने के बाद जब वो राजस्थान में आता है और अरावली के उस तरफ जाता है तो उसकी आर्द्रता में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। राजस्थान में कम वर्षा के कारण वर्षा काल का कम समय, आपको बताया कि जून से सितंबर के मध्य नब्बे प्रतिशत वर्षा हो जाती है और सर्दियों में हमारे यहाँ मावठ पड़ता है। अल नीनो का प्रभाव, ये आप राजस्थान की भूगोल की जगह आप इंडिया के भूगोल में पढ़ेंगे कि अल नीनो आखिरकार क्या होता है। राजकुमार सर आपकी क्लास लेंगे इसकी। रेगिस्तान का फैलाव है, जैसा मैंने आपको बताया था इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भाग पर क्या फैला हुआ है, हमारा रेगिस्तान फैला हुआ है। राज्य की आंतरिक स्थिति, राज्य की आंतरिक स्थिति भी ऐसी है, अरावली पर्वतमाला ऐसे फैली हुई है कि उसके समानांतर आगे आ, आ, आगे निकल जाता है मानसून और वर्षा कम होती है। और समुद्र से दूरी हमने पहले भी डिस्कस किया है। प्राकृतिक अवरोध का अभाव, हमारे यहाँ प्राकृतिक अवरोध ना के बराबर है, क्योंकि अधिकतर अधिकतर राज्य में क्या फैला हुआ है, आपके मरुस्थल फैला हुआ है। अंतर महाद्वीपीय स्थिति, अगर हम पेनिनसुलर वाले इलाके में होते हैं, मतलब नीचे वाले इलाके में जो वी आकार का इंडिया का, उसमें होते और समुद्र के तट के किनारे होते तो ज़्यादा अच्छा रहता, हमारे यहाँ अच्छी बारिश होती। अरावली का दक्षिणी पश्चिमी मानसून के समांतर होना, अभी मैंने आपको बताया था अरावली कैसी है, उसके साथ ही बहने वाली है, इस वजह से क्या है, हवाएं उसके टकराती नहीं और उसके साथ साथ आगे बढ़ जाती है। और इंडोनेशिया से उठने वाले वाशर कोष का यहाँ पर अवतरण क्षेत्र है। तो ये सारे पॉइंट है। आजकल क्या होता है एग्जाम में आ, चार पांच पॉइंट दे दिए जाते हैं, निम्न में से राजस्थान में कम वर्षा का कारण क्या है, एक दो तीन चार, चारों में से कौन सा है। तो इसलिए आप लोगों को ये आना चाहिए कि राजस्थान में कम वर्षा का कारण कौन सा है, इसलिए मैंने यहाँ पर सारे कारण आपके लिख दिए हैं। चलिए अगली बात करें, जलवायु प्रदेश।
कोपेन द्वारा। कोपेन द्वारा आधार क्या लिया है? वनस्पति लिया है। दोस्तों ये ध्यान रखना कि आजकल आधार भी पूछने लग गए हैं, तो कोपेन का आधार क्या है? वनस्पति है। समझ गए बात को। ए डब्ल्यू, ए डब्ल्यू एक शॉर्ट फॉर्म है जिसको क्या कहते हैं? उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु। आर्द्र जलवायु दक्षिणी डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, झालावाड़ में यहाँ पर ये पाई जाती है। जहाँ पर आर्द्र जलवायु होगी वहाँ पर वनस्पति भी क्या होगी? ज़्यादा होगी। जहाँ पर वनस्पति ज़्यादा होगी वहाँ वर्षा भी ज़्यादा होगी। यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? मानसूनी पतझड़ी वन, जो कि वर्ष में एक बार अपने पत्ते गिराते हैं, और सवाना तुल्य घास पाई जाती है। अधिकतर समय आपको यहाँ पर हरियाली देखने को मिलेगी। गर्मियों में तापमान कितना रहता है? 30 डिग्री से 34 डिग्री, और सर्दियों में तापमान रहता है 12 डिग्री से 15 डिग्री। समझ में आ गई बात। तो ये ए डब्ल्यू था उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु क्षेत्र। आगे नक्शा दे रखा है, उसमें और समझ लेंगे हम लोग, ठीक है। बी एस एच डब्ल्यू आर्द्र शुष्क स्टेपी जलवायु, अरावली के पश्चिम में बाड़मेर, जालोर, जोधपुर, नागौर, चूरू, सीकर, झुंझुनू, यहाँ पर क्या पाया जाता है? बी एस एच डब्ल्यू आर्द्र शुष्क स्टेपी जलवायु, स्टेपी प्रकार की यहाँ पर वनस्पति पाई जाती है। वर्षा 200 से 400 मिलीमीटर होती है। आपके कांटेदार झाड़ियाँ व शुष्क पेड़ आपके यहाँ पर पाए जाते हैं। जो आप बोर खाते हो या आप केर सांगरी खाते हो, सब यहाँ से ही आती है। गर्मी में का तापमान कितना? 32 डिग्री से 35 डिग्री, और सर्दियों में 5 डिग्री से 10 डिग्री तापमान पाया जाता है। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू अरावली के पश्चिम में जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर, हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर में यहाँ पर पाया जाता है। अब आपको पता है जहाँ पर जोधपुर, जैसलमेर का नाम आ जाए एकदम रेगिस्तान माना जाता है, कठोर शुष्क जलवायु, एकदम सूखी जलवायु है वहाँ पर। वनस्पति विहीन तो है ही सही, वहाँ पर बालू का स्तूप भी पाए जाते हैं, हमने लेक्चर नंबर थ्री में पढ़ा था। आर्द्रता व पानी में पानी की क्या है वहाँ पर कमी है। यहाँ पर तापमान कितना रहता है? 35 डिग्री तापमान रहता है कब? गर्मी में, और सर्दियों में 12 से 18 डिग्री तापमान रहता है। और वर्षा कितनी होती है? 100 से 200 मिलीमीटर यहाँ पर वर्षा होती है। सी डब्ल्यू जी उपार्द्र जलवायु व मानसून वर्षा प्रदेश, अरावली के दक्षिण पूर्वी भाग और हाड़ौती, मेवात, डांग क्षेत्र और बीहड़ वन यहाँ पर सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। बीहड़ वन के बारे में हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि बीहड़ वन सबसे ज़्यादा कहाँ मिलते हैं? सवाई माधोपुर में आपको देखने को मिलते हैं। तो ये जानकारी थी इसके बारे में। अब चलते हैं नक्शे की तरफ। कोपेन का जलवायु वर्गीकरण क्या आधार है? वनस्पति आधार है, ठीक है। अब देखो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू ये वाला इलाका जो है आपका पूरा श्रीगंगानगर से शुरू होकर जैसलमेर तक करीब करीब ये रहता है। बी एस एच डब्ल्यू अधिकतर राजस्थान को कौन सा एरिया कवर कर रहा है? बी एस एच डब्ल्यू cover कर रहा है। ये सबसे बड़ा एरिया है, बहुत बार पूछा है।
सी डब्ल्यू जी, ठीक है, सी डब्ल्यू जी ये वाला एरिया है आपका, ठीक है, और ए डब्ल्यू ए नीचे वाला एरिया है जिसमें अच्छी बरसात होती है और अच्छी फसल यहाँ पर होती है, ठीक है। अब क्या है कि कभी-कभी क्वेश्चन कैसे पूछ लिए जाते हैं, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण को आरोही क्रम में जमाओ कि कौन-कौन से, तो सबसे पहले आएगा बी एस एच डब्ल्यू, फिर आएगा सी डब्ल्यू जी, फिर आएगा बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू और फिर लास्ट में आएगा ए डब्ल्यू। समझ में आ गई क्यों? क्योंकि बी एस एच डब्ल्यू जो है वो अधिकतर एरिया को घेरे हुए है, उसके बाद आपका सी डब्ल्यू जी घेरे हुए है, फिर आपका बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू घेरे हुए है और फिर ए डब्ल्यू घेरे हुए हैं। अब बात करें दूसरे अंकल की, थार्नवेट अंकल की। थार्नवेट अंकल क्या कहते हैं? थार्नवेट अंकल ने कहा वनस्पति को छोड़ो, अभी मैं दूसरा आधार बताता हूँ, वर्षा की मात्रा को मैंने आधार लिया है, तो ये भी पूछा जा सकता है। वाष्पीकरण व तापमान वर्ष वितरण को मैंने आधार माना है। तो तीन आधार के आधार पर उन्होंने थार्नवेट जी ने वर्गीकरण किया। सबसे पहला है सी ए डब्ल्यू, सी ए डब्ल्यू उपार्द्र शुष्क व अर्ध शुष्क जलवायु, दक्षिण पूर्वी राजस्थान में, जैसे उदयपुर हुआ आपका, बांसवाड़ा हुआ आपका, डूंगरपुर हुआ आपका, है ना, और कोटा, झालावाड़, बारां में ये पाई जाती है। वर्षा ग्रीष्म ऋतु में ही होती है यहाँ पर। शीत ऋतु कैसी होती है? सूखी होती है। सवाना व मानसूनी जलवायु यहाँ पर आपके पाई जाती है। समझ में आई बात सी ए डब्ल्यू के बारे में। अब हम बात करेंगे डी ए डब्ल्यू के बारे में। उष्ण आर्द्र या अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश, अर्ध मरुस्थलीय व सीमांत क्षेत्र में पाई जाती है, जिसमें सिरोही आ गया आपके, जालोर आ गया, पाली, अजमेर, चित्तौड़गढ़, सवाई माधोपुर, बूंदी, टोंक और भीलवाड़ा में ये पाई जाती है। अर्ध मरुस्थलीय वनस्पति है, अर्ध मरुस्थलीय वनस्पति, कम वर्षा और उच्च तापमान यहाँ पर पाया जाता है। अब बात करें डी बी डब्ल्यू की, अर्ध शुष्क या मिश्रित जलवायु यहाँ पाई जाती है, ठीक है। ऊपरी राजस्थान में ये देखने को मिलती है। ऊपरी राजस्थान मतलब गंगानगर हो गया आपका, चूरू हो गया आपका और बीकानेर आपका हो गया। समझ में आई बात। यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु कैसी चलती है? लंबी चलती है। और शीत ऋतु कैसी होती है? छोटी होती है। और यहाँ पर क्या पाई जाती है? कटीली झाड़ियाँ पाई जाती है। और लास्ट में ई ए डी, उष्ण शुष्क कटिबंधीय या मरुद्भिद जलवायु, यह पश्चिमी राजस्थान में है भैया, वहाँ पर कुछ नहीं देखने को मिलेगा आपको। बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर और बीकानेर में गर्म शुष्क जलवायु और मरुस्थलीय वनस्पति वहाँ पर आपको देखने को मिलती है। मैप में वापस देख लेते हैं, इनका भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए देखो आप इसको ध्यान से देखोगे तो आपको लगेगा कि डी ए डब्ल्यू यहाँ पर सबसे बड़ा भाग है, अधिकतर चीज़ें कवर किए हुए है, ठीक है। फिर उसके बाद कौन सा माने हम लोग, डी बी डब्ल्यू मान लें क्या, तो डी बी डब्ल्यू सेकेंड वाला भाग है, थर्ड वाला ई ए डी वाला भाग है और फोर्थ वाला सी ए डब्ल्यू वाला भाग है, ठीक है।
ठीक है, तो ये वाला आपका थार्नवेट का जलवायु वर्गीकरण था वर्षा की मात्रा के आधार पर। अब एक और है ट्रिवार्था के अनुसार, ये छोटा सा है, ज़्यादा नहीं है, इसको मैप में करने की भी जरूरत नहीं, ऐसे ही पढ़ लेते हैं इसको, ठीक है। ए डब्ल्यू उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान। जब आर्द्र जलवायु आ जाए ना नाम, तो एक दिमाग में फिट कर लो कि बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर नीचे वाला क्षेत्रीय, बारा, कोटा, झालावाड़ वाला, ठीक है, कहीं पर भी आ जाए आर्द्र जलवायु राजस्थान में कहाँ पाई जाएगी, तो यहीं पे मिलेगी आपको। दक्षिणी पूर्वी राजस्थान, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, बारा, कोटा, झालावाड़। यहाँ पर एवरेज टेम्परेचर कितना रहता है, 21 डिग्री का रहता है और 100 सेंटीमीटर तक यहाँ पर क्या होती है, वर्षा होती है। सबसे ज़्यादा वर्षा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। बी एस एच, ठीक है, बी एस एच क्या है, अब ये जो ट्रिवार्था अंकल है ना, इन्होंने भी करीब करीब किसके जैसे व्याख्या दी है आपको, आपको दी है इनको, इन्होंने कोपेन जैसी व्याख्या। बी एस एच क्या है, उष्ण अर्ध उष्ण कटिबंधीय स्टेपी तुल्य जलवायु मध्य पश्चिमी व उत्तरी राजस्थान में ये पाई जाती है। पूर्व से पश्चिम में कम होती जाती है, दक्षिण से उत्तर में भी कम होती है, ठीक है। पश्चिम में जाते जाता हवा कैसी हो जाती है, अर्ध शुष्क से कैसी हो जाती है, शुष्क हो जाती है। और बी डब्ल्यू एच मरुस्थलीय या शुष्क जलवायु प्रदेश आपके कहलाते हैं। पश्चिमी जिसे महान मरुस्थल कहा जाता है, पश्चिमी जो आपके जिले हैं जिसे कैसे क्या कैसा कहते हैं हम लोग, महान मरुस्थल कहते हैं। और सी ए डब्ल्यू अर्ध उष्ण आदि जलवायु प्रदेश पूर्वी व दक्षिणी भाग में पाए जाते हैं। बीहड़ सवाई माधोपुर वाले जंगल विंध्यन के भाग ये कहलाते हैं। तो ट्रिवार्था ने भी चार भागों में बांटा, A W, B S H और बी डब्ल्यू एच और सी ए डब्ल्यू। अब बात करते हैं मौसम विभाग के अनुसार। भारत के मौसम विभाग ने पांच भागों में बांट दिया इसको। कैसे बांटा, वर्षा के आधार पर बांटा, ठीक है। अब आप ध्यान से देखोगे ना तो 20-20 का अंतर आ रहा है लास्ट तक, ठीक है। कैसे समझिए क्या बात को, 0 से 20, 20 से 40, 40 से 60, 60 से 80 और 80 से 100। 0 से 20 में क्या है, शुष्क जलवायु, शुष्क, फिर अर्ध शुष्क, उपार्द्र, आर्द्र और अति आर्द्र। पहले सूखी, फिर आधी सूखी, फिर थोड़ी गीली, फिर गीली और फिर बहुत गीली। इस तरह से आप समझ सकते हो। शुष्क में क्या है, 0 से 20 सेंटीमीटर वर्षा होती है। इसमें गर्मियों में तापमान कितना रहता है, 45 से 50 डिग्री, और सर्दियों में कितना रहता है, 0 से 8 डिग्री। अब आपको पता है कि घोर जंगलों में, मतलब आपके रेगिस्तान वाले में क्या मिलेगी, मरुद्भिद कटीली झाड़ियाँ आपको देखने को मिलेगी, जैसलमेर, बाड़मेर और बीकानेर की तरफ, ठीक है। अर्ध शुष्क में आपको क्या देखने को मिलेगा, 20 से 40 सेंटीमीटर वर्षा होगी वहाँ पर, 36 से 42 डिग्री क्या होगा तापमान होगा कब का, गर्मी का, और 10 से 17 डिग्री कब का होगा तापमान, सर्दियों का। यहाँ पर स्टेपी घास, मुराद, करड़, अंजल नाम की जो घासें मिलती है वो यहाँ पर देखने को मिलती है। श्रीगंगानगर, बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, सीकर, नागौर, पाली और जालोर में पाई जाती है। उपार्द्र जलवायु 40 से 60 सेंटीमीटर, 28 से 34 डिग्री तापमान गर्मी का और 12 डिग्री से 18 डिग्री तापमान सर्दी का। पतझड़ी वनस्पति, मूंगफली, ग्वार और बाजरा आपको देखने को यहाँ पर मिलता है। जयपुर, दौसा, अलवर, अजमेर, टोंक, भीलवाड़ा और झुंझुनू में ये आपके पाई जाती है। आर्द्र कहाँ पर होगी? 60 से 80 सेंटीमीटर वर्षा जहाँ होगी, 30 से 34 डिग्री तापमान कब का? हमारा गर्मियों का, और 14 से 17 डिग्री तापमान कब का? हमारे सर्दियों का। पतझड़ वन, नीम, इमली, आम, बेर के पौधे यहाँ पर देखने को मिलते हैं। धौलपुर हो गया आपका, सवाई माधोपुर हो गया आपका, भरतपुर हो गया, कोटा, उदयपुर, राजसमंद और बूंदी में देखने को मिलती है। और अति आर्द्र जलवायु 80 से 100 सेंटीमीटर वर्षा और तापमान कितना रहता है एवरेज? 30 से 40 डिग्री तापमान रहता है। देखो जहाँ पर अति आर्द्र है वहाँ पर तापमान में अंतर नहीं आएगा, सर्दी और गर्मी में करीब करीब तापमान एक जैसा रहता है। लेकिन जो शुष्क है वहाँ तापमान देखो 45 से 50 डिग्री पहुँच जाता है, बट जब सर्दी आती तो 0 डिग्री भी हो जाता है, तो 50 डिग्री का अंतर अंतर है यहाँ पर, ठीक है। सवाना मानसूनी वनस्पति, घनी वनस्पति, शीशम, आम, सागवान, जामुन और शहतूत के पेड़ आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। जबकि इधर कौन कौन से जिले आ रहे हैं? झालावाड़, उदयपुर, आबू, बांसवाड़ा और कोटा। अब आपको शांति से एक बार उधर समझा देता हूँ मैं। देखो ये बटे हुए हैं, ठीक है, पांच भाग हैं, ठीक है। पांच भाग कैसे बटे हुए हैं ये पांच भाग? ये आपके हो गई 20 सेंटीमीटर वाली रेखा, ठीक है, ये 20 सेंटीमीटर वाली रेखा, ये आपके 40, ठीक है, 60, 80 और ये 100, ठीक है। तो ये 80 के 20 के इधर इधर कौन सा होगा? शुष्क वाला भाग, ये वाला भाग। अर्ध शुष्क कहाँ होगा? आपके 20 से 40 के बीच में। और उपार्द्र कहाँ होगा? 40 से 60 के बीच में। आर्द्र 60 से 80 के बीच में। और अति आर्द्र कहाँ होगा? 80 से 100 के बीच में। तो ये था आपका पूरा का पूरा जलवायु का वर्गीकरण। आपको लगेगा बहुत शॉर्ट में है, लेकिन ये क्या है कि जो एग्जाम में आते हैं वो सारी चीज़ें अधिकतर इसमें मैंने कवर करने की कोशिश की है। अगर आपको कोई भी दिक्कत आए तो एनी टाइम आप nine nine two eight double zero one four double zero पर व्हाट्सअप करें। और भी इसके अलावा कोई जानकारी चाहिए तो आप मेरे को व्हाट्सअप करें, मैं ज़रूर आपके लिए करके दूंगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।